नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं yourgrowth चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ फॉर राइटर्स। दोस्तों, अगर आप एक लेखक बनना चाहते हैं या राइटिंग में ही अपना करियर चुनना चाहते हैं, देखिए लेखक सिर्फ ऐसा ही नहीं होता कि जिसने पुस्तक लिख दी है और वो लेखक कहला रहे हैं। एक राइटर के बहुत सारे प्रकार होते हैं, बहुत अलग-अलग तरीके से आप एक राइटर का काम कर सकते हैं और उसमें अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं अपना प्रोफेशन उसे बना करके। अगर आप बनाना चाहते हैं तो मैं यहाँ पर आपको तरह-तरह के जो अलग-अलग राइटर्स के काम होते हैं, जॉब्स होते हैं, उसके बारे में आज आपको बताने वाला हूँ। एक राइटर किन-किन फील्ड्स में जा कर के अपना काम कर सकता है उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि सारे प्रकार आपको पता चल जाए और आप अपने हिसाब से जो भी आपको जिस भी जगह पर आपको काम करना है, जो भी लिखने का आपको ज़्यादा शौक है, उसमें अपना प्रोफेशन बना सकें। तो वीडियो शुरू करने से पहले बस इतना चाहूँगा, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए। लेखन में करियर बनाने के लिए सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि लेखक कितने प्रकार के होते हैं, एक राइटर जो होता है वो कितने प्रकार के जॉब्स कर सकता है और उन प्रकारों के हिसाब से उनके जॉब्स क्या-क्या हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि कौन सा प्रकार है। सबसे पहले आता है दोस्तों कंटेंट राइटर, या जिसे ऑनलाइन ब्लॉगर भी आप कह सकते हैं। कंटेंट राइटर या ऑनलाइन ब्लॉगर जो होते हैं दोस्तों, ये किसी पर्टिकुलर वेबसाइट के लिए कंटेंट लिखते हैं। अब हो सकता है ये टॉपिक या तो वेबसाइट जो कंपनी है उन्होंने दिया हो या फिर ये अपना कुछ टॉपिक बनाकर लिख रहे हैं। कुछ फ्रीलांसिंग भी होती है जो खुद अपने ब्लॉग्स बना करके वहाँ पर पोस्ट करते हैं, अगर उस पर ट्रैफिक अच्छा आता है तो एड्स मिलते हैं और पैसे मिलने लग जाते हैं। कुछ लोग किसी कंपनी के लिए लिखना शुरू करते हैं। तो इसमें भी बहुत सारे टाइप होते हैं। एक तो technical writing है, ब्लॉग राइटिंग, कॉपी राइटिंग होती है और कुछ कोरा पोस्टिंग होती है कि अलग-अलग कंपनीज ऐसे लोगों को हायर करती है कि आप हमारे लिए एक आर्टिकल लिख करके दीजिए ताकि हम उसे कहीं पोस्ट कर सकें। तो अगर आप राइटिंग में अच्छे हैं, आपको लगता है कि आपकी राइटिंग काफ़ी बढ़िया है, तो आप इस तरीके की जॉब्स कर सकते हैं। इसमें आप एक कंटेंट लिख करके देंगे, एक आर्टिकल लिख करके देंगे और आपको उस चीज़ के पैसे मिलते हैं। तो ये अलग-अलग तरीके से कंपनी जो है आपको टॉपिक्स देते जाएंगी या आपको टास्क मिलते जाएंगे और आपको कंप्लीट करना होगा। फिर आते हैं पोएट। पोएट आप सभी को पता ही है, जो कि पोएम्स लिखा करते हैं, कविताएं लिखा करते हैं। जैसे बहुत सारे नाम आपको पता होंगे जो कि हिंदी कविता लिखते हैं। कुमार विश्वास की बात कर लीजिए, शैलेश लोढ़ा जी की बात कर लीजिए, ऐसे बहुत सारे जो कवि हैं जो खुद अपनी कविता लिखते हैं। जगह जगह पर उनका कवि सम्मेलन होते हैं, वहाँ पर एक आकर बताते हैं, इनके नाम से पुस्तकें होती हैं। ऐसे ही कुछ लिरिसिस्ट हो जाते हैं जो कि गाने लिखते हैं, जिनके गाने फेमस हो जाते हैं अगर वो मूवी में आ जाते हैं तो। अब ऐसा नहीं है कि वो गाने लिखने वाला कोई और था, यही थे जिनकी कविताएं थी जो जो किसी को पसंद आई, उन्होंने इसको कंपोज करने की कोशिश करी, इसके साथ एक म्यूज़िक जोड़ा और ये गानों के रूप में लोगों को पसंद आने। तो आप अगर अच्छी कविता लिखते हैं, नॉलेज बहुत अच्छा है इस चीज़ का, तो आप वो भी कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं दोस्तों बुक राइटर्स। अब बुक राइटर्स की बात करें जो कि पूरी की पूरी एक बुक लिखते हैं, उसमें आत्मकथा हो सकती है, उसमें जीवनी हो सकती है, किसी घटना का वर्णन हो सकता है, कोई कहानी हो सकती है, कोई उपन्यास हो सकता है। तो इस तरीके की जो पुस्तक लिखते हैं जो किसी चीज़ को लेकर के बहुत बड़ी 300-400 पेज या कम से कम 100 पेज की एक उन्होंने कहानी लिखी है, वो एक बुक राइटर भी बन सकते हैं। लेकिन कंटेंट बहुत अच्छा होने की ज़रूरत है, वहाँ पर लोगों को पसंद आना चाहिए ऐसा कुछ अगर आपने लिखा है। जैसे चेतन भगत जी की बात कर लें तो उनका भी जो कंटेंट होता है काफ़ी सारे लोगों को पसंद आता है। इतनी सारी बुक्स उन्होंने लिखी जिस पर मूवीज़ भी बन गई। तो कंटेंट अगर आपके पास अच्छा है, तगड़ा है, तो फिर वो काम आता ही है। तो आप बुक writer बन सकते हैं अगर आपको लगता है कि आप एक ऐसी पूरी घटना को इतना ज़्यादा वर्णित कर सकते हैं इतने सारे शब्दों और पेजेस में। इसके बाद आते हैं दोस्तों स्क्रिप्ट writer. आप सभी को पता है कि जो डेली सोप्स चलते रहते हैं हमारे टीवी में अलग अलग चैनल्स पर, उनके लिए कुछ ना कुछ स्क्रिप्ट लिखी जाती होगी। हर एक जो कैरेक्टर होता है उसका डायलॉग पहले से लिखा होता है, बस उन्हें पढ़ करके वहाँ पर बताना होता है। तो यही चीज़ है, आप भी स्क्रिप्ट writer बन सकते हैं। कहानी एक अलग चीज़ हो जाती है और स्क्रिप्ट एक अलग चीज़ हो जाती है। अब पूरी कहानी में से एक पर्टिकुलर घटना के लिए वहाँ पर कौन क्या बात कर रहा है, क्या बोल रहा है, कैसे ये हुआ है, इस सब की इस चीज़ का और ज़्यादा गहन वर्णन जो है एक स्क्रिप्ट writer करता है। तो अगर आपको लगता है कि हाँ आप इस पर्टिकुलर सीन को कुछ और मोड़ दे सकते थे, आपको कभी मूवी देखते हुए ऐसा लगा है या फिर आप लिखने की इच्छा काफ़ी हुई है कि हाँ मैं इससे बेटर थोड़ा लिख सकता था, या फिर ये जो चीज़, ये जो सीन हुआ है मूवी में या किसी पुस्तक में आपको लगता है कि ये इस तरीके से लिखा हुआ है, मैं और अच्छे तरीके से मोड़ सकता था, तो आप भी वो चीज़ कर सकते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, एक लेखक का सबसे अच्छा गुण ये होता है कि वो पढ़ता बहुत है। अगर वो बहुत ज़्यादा पुस्तकें पढ़ता है, जिसकी वजह से उसे लिखने की कला में और हमेशा जो है महारत हासिल होती रहती है, या कहें कि हमेशा वो आगे बढ़ते रहते हैं, लिखने की कला और ज़्यादा उनकी विकसित होने लग जाती है, कल्पना शक्ति विकसित होने लग जाती है पढ़ते पढ़ते। इसके बाद दोस्तों आप सभी लोग न्यूज़ तो पढ़ते ही होंगे, तो ये न्यूज़ जो है वो भी एक writer ही लिखता है, उन्हें कहा जाता है न्यूज़ writer. कोई भी एक घटना जो असल, असल ज़िंदगी में घटी है उसके बारे में पूरा अच्छे तरीके से वर्णन कर सकें, उसको अच्छे से डिस्क्राइब कर सकें, विद जो लोगों का नाम वहाँ पर लिखना है उनका नाम अच्छे से लिख सके, और लोगों को पढ़ करके उस चीज़ में इंटरेस्ट भी बना रहे और वो पूरी न्यूज़ लोग पढ़ भी सकें, समझ में भी आ सके, ऐसे शब्दों का प्रयोग करके। तो ये एक न्यूज़ writer करते हैं। अब शुरुआती फ़ेज़ में हर किसी को थोड़ी बहुत प्रॉब्लम ज़रूर आती है, लेकिन जैसे जैसे लोग लिखना शुरू करते हैं और पेपर जितना ज़्यादा आप पढ़ते जाएंगे, आपको उस भाषा को अपने अंदर जो है ढालना होगा, तब आप इतना अच्छा लिख पाते हैं कि आप एक न्यूज़ writer बन सकते हैं। वो अलग चीज़ है जहाँ पर कुछ लेखकों की भी कृतियाँ छपती हैं, वो होते बुक writer या पोएट ही हैं जो लोग यहाँ पर इनकी कुछ कृतियाँ पेपर में छपती हैं। लेकिन अगर आपको न्यूज़ writer बनना है तो आपको एक न्यूज़ को अच्छे से पढ़ना होगा कि किस प्रकार से लिखी है, उसके बाद आप यहाँ पर भी काम कर सकते हैं। इसके बाद आता है दोस्तों एडवर्टाइज़र। आप सभी को पता ही होगा कि हमारे टीवी पर या फिर हमारे एफएम पर अगर आप लोग सुनते हैं, वैसे बहुत बार आप लोग जब कार में चल रहे होते हैं तो एफएम सुनने की कोशिश करते होंगे, या फिर मोबाइल में भी आजकल हम एड्स बहुत ज़्यादा देखते हैं, तो वो ऐड को भी एक प्रकार से लिखा ही जाता है। तो ये एडवर्टाइज़र ही होते हैं जो कि इस ऐड को लिखा करते हैं और उसके बाद उसे प्रदर्शित करते हैं जगह जगहों पर। तो एड writer भी आप बन सकते हैं। अब अखबारों में भी काफ़ी सारी एड्स आती हैं जिसमें काफ़ी सारी चीज़ें लिखी रहती है, एक पॉम्पलेट बना होता है जिसमें कुछ का नारा वो वहाँ पर बनाकर लिख देते हैं। तो ये सारी चीज़ें एक writer के दिमाग की उपज होती है। आपको लगता है कि आप एक एडवर्टाइज़र बन सकते हैं जिसमें आप किसी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को बहुत अच्छा अब एडवर्टाइज कर सकते हैं, तो ये भी जॉब आपके लिए है। तो आप सिंपली नौकरी पर, इंडीड पर या अपना पर जा कर के अप्लाई कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। और भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि आप एक अच्छे एडवर्टाइज़र बन सकते हैं। इसके बाद आता है दोस्तों एक आर्टिकल writer. आर्टिकल writer से मीन्स है ये चाहे तो फ्रीलांसिंग कर सकते हैं, अपना खुद का ब्लॉग लिख सकते हैं, ये किसी भी चीज़ पर आर्टिकल लिख सकते हैं, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो पॉलिटिक्स हो, चाहे वो ऑटोमोबाइल हो, चाहे वो इकोनॉमिक्स हो, और भी बहुत सारे मैटर हैं जिन पर आपको अगर लगता है कि आपके अंदर कोई ऐसा गुण है कि आप ये पर्टिकुलर थिंग या पर्टिकुलर जो फील्ड है इसमें बहुत ज़्यादा नॉलेज रखते हैं और आप इसके बारे में लिखना चाहते हैं, तो आप भी एक आर्टिकल writer बन सकते हैं। बस आपको लेखन कला आनी चाहिए और उसके लिए आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी होगा। आप उस तरह की पुस्तकें पढ़ें, उसमें देखिए कि किस तरीके के शब्द यूज़ किए गए हैं, कैसे उन्हें जोड़ा गया है, कैसे एक पूरी की पूरी कहानी बनाई गई है, और उसके बाद आप प्रैक्टिस कीजिए। कुछ समय के बाद आप एक अच्छे आर्टिकल writer भी बन सकते हैं जो कि एक पेज, डेढ़ पेज या ज़्यादा से ज़्यादा दो पेज के आर्टिकल्स लिखते हैं और उतने में ही काफ़ी ज़्यादा जो है शब्द कहे जाते हैं। आई होप मैंने आपको सब कुछ बताया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि वीडियो कैसा लगा। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।